छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान के टोटल 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे। आगामी एग्जाम व्यापम और पीएससी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। हाल ही में आपका महिला पर्यवेक्षक का एग्जाम हुआ है और लेबर इंस्पेक्टर का एग्जाम हुआ है, तो उसमें काफ़ी प्रश्न पूछे गए थे। उसी प्रकार छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान के टोटल 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे, आपके व्यापम और पीएससी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। एक बार रिवीजन रिवाइज करके जरूर जाइए, एक आगामी एग्जाम के लिए इस लेटेस्ट अपडेट के लिए पढ़ के जाए, क्योंकि देखिए ये CG VYAPAM के प्रीवियस वर्ष का क्वेश्चन पेपर हम लेकर आए हैं तेईस चौबीस में, जो कि आपका बिल्कुल सिलेक्टेड सटीक क्वेश्चन है। यानी कि टोटल पचास ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे जो आपके अभी तक एग्जाम में पूछे गए वही प्रश्न लेकर आए हैं जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। ठीक है, तो देखिए छत्तीसगढ़ में नड्डापल्ली गुफा किस जिले में स्थित है? आंसर डी होगा बीजापुर। जो भी क्वेश्चन बता रहा हूँ अच्छे से पढ़ लीजिएगा, वीडियो को स्किप नहीं करना है, वीडियो को लास्ट तक देख के जाना। पहली बार आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। ठीक है, देखिए जितने भी क्वेश्चन पूछे हैं सभी व्यापम पीएससी में पूछा गया है, वही क्वेश्चन लेकर आए हैं। प्रदत्त विधान के अंतर्गत कानून कौन बनाता है? जो कानून कौन बनाता है आप सभी को मालूम होगा। CG VYAPAM 2021 मंडी के क्वेश्चन में पूछा गया है, कार्यपालिका। ठीक है, वीडियो को सिर्फ एक ही बार लाइक करना है, डबल क्लिक नहीं करना है। ठीक है, थापड़ी नृत्य इस राज्य के किस जनजाति का समुदाय है? आंसर कोरकू, ऑप्शन ए। ठीक है, जो थापड़ी नृत्य होता है ना इस छत्तीसगढ़ राज्य में आपको कोरकू जनजाति से संबंधित है। जितने भी टॉपिक एग्जाम में पूछे जाते हैं वही क्वेश्चन सटीक क्वेश्चन लेकर आया हूँ, वीडियो को लास्ट तक देख के जाना। व्यापम पीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एक मिनट नहीं, इसको छोड़ दीजिएगा, यहाँ से क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। कथरी पथरी चूना पत्थर क्षेत्र किस जिले में है? तो बलौदा बाजार सोना खान, यानी कि जो वीर नारायण से आप सभी को मालूम होगा, यह आपका बलौदा बाजार जिले में स्थित है। वर्ष 2019 के forest survey of India report के अनुसार हमारे राज्य में वन आच्छादित क्षेत्र का प्रतिशत कितना है? तो 2019 भी ले सकता है, उसके अनुसार अभी तक 2023-24 में जो एग्जाम में पूछा जाएगा ना तो इसी के अनुसार पूछा जाएगा। तो forest survey of India report के अनुसार हमारे छत्तीसगढ़ राज्य में जो वनाच्छित क्षेत्र है उसका प्रतिशत है आपको फोर फोर पॉइंट टू प्रतिशत। याद रखना एग्जाम में कई बार पूछा गया है और ये आपका तीसरा बार है, क्योंकि जो अभी व्यापम में एग्जाम लिए जा रहा है वहाँ पर ऐसे ही वन आच्छादित वनोपादित से प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक है, अभ्यारण्य से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे कि अभी हाल ही में लेबर इंस्पेक्टर और महिला पर्यवेक्षक के एग्जाम में पूछा गया था, ये राष्ट्रीय उद्यान से। ठीक है, राष्ट्रीय उद्यान से क्वेश्चन पूछे गए थे।
चलिए, इस राज्य के राधेश्याम बारले को किस क्षेत्र के 2021 के लिए पद्मश्री पुरस्कार दिया गया? ये आपका करंट अफेयर का क्वेश्चन है, तो ये आपका कला आएगा, ठीक है। ये भी 2021 के एग्जाम में पूछा गया, अभी हाल ही जो 22 में हुआ है, 2022 में जो एग्जाम लिया गया था पीएससी में, और ये व्यापम का जो एग्जाम हुआ था उसमें यह क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो इस राज्य के यानी कि छत्तीसगढ़ राज्य में राधेश्याम बारले को किस क्षेत्र के लिए 2021 के पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो कला क्षेत्र आएगा। इसको अच्छे से याद रखना, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। 2019 में पद्मश्री पुरस्कार प्राप्त इस राज्य के अनुरूप रंजन पांडे किस क्षेत्र से संबंधित है? तो देखिए, जो अनुरूप रंजन पांडे जी हैं आपका कला क्षेत्र से संबंधित है 2019 में। 21 में कौन है पद्मश्री पुरस्कार मिला है किसे? कला क्षेत्र में राधेश्याम बारले जी को। एक बार अच्छे से ये दोनों टॉपिक अच्छे से कवर कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ से बात करते हैं 2021 में राज्य अलंकरण पुरस्कार में छत्तीसगढ़ राज्य में सहकारी बैंक को कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? तो ठाकुर प्यारेलाल सिंह सम्मान, ठीक है। देखिए एक और सबसे बड़ी गुड न्यूज़ है कि अभी व्यापम में कुछ ही दिनों हफ्तों के बाद शायद सहकारिता विभाग की भर्ती वैकेंसी देखने को मिल सकता है, तो तैयारी कीजिएगा। हमारे यूट्यूब चैनल पर बिल्कुल फ्री और निःशुल्क क्लास कराई जाती है। हाँ चलिए अब देखते हैं यहाँ पर भारत के राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने के लिए वांछित न्यूनतम आयु है 35 वर्ष। हमेशा याद रखना, राष्ट्रपति हो या उपराष्ट्रपति हो, 35 वर्ष। संविधान में अक्सर क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं, कार्यपालिका वगैरह से, अनुच्छेद से, और साथ ही राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा, संसद से बिल्कुल 3 से 4 नंबर के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो अच्छे से कवर हम आपको कराएंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। चलिए, छत्तीसगढ़ राज्य में कलचुरियों की प्रथम राजधानी कौन सी है? तो आप सभी को मालूम होगा तुम्माड़। हाँ देखिए, मैं बार बार कह रहा हूँ, अगर वीडियो को आप कवर कर लेते हैं तो मैं कहता हूँ यहाँ से 8 से 9 नंबर आपका कवर हो जाएगा। कितने नंबर? 8 से 9 नंबर, क्योंकि यह जो क्वेश्चन लेकर आए हैं सभी प्रीवियस वर्ष का क्वेश्चन पेपर है जो एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं। और अभी हाल ही में जैसे कि महिला पर्यवेक्षक, लेबर इंस्पेक्टर, प्यून भर्ती मंत्रालय द्वारा हुआ था, इसमें तो बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए थे। चाहे तो आप एक बार टेस्ट करके दे सकते हैं, ठीक है। कौन सा, एक मिनट ना, ये वाला क्वेश्चन नहीं हुआ है। कौन सा व्यक्ति छत्तीसगढ़ के लोक मंत्र नहीं है, लोकतंत्र है, ठीक है। नाचा को लोकप्रियता प्रदान करने में पुरोगामी था, ये भी एग्जाम में पूछा गया है। कौन सा है? दाऊ दुलार सिंह है, मंदराजी। कौन है? दाऊ दुलार सिंह है, मंदराजी हैं। इसका आंसर से होगा, लोक मंत्र नहीं है, लोकतंत्र है, ठीक है, लोकतंत्र।
क्या क्वेश्चन पूछा गया ध्यान से देखिएगा। अभी वनोच्छादित वाला देखे थे, अब देखिए छत्तीसगढ़ राज्य में हमारे स्टेट में वन आच्छादित क्षेत्र का प्रतिशत पूछा गया है तो 43.93। अगर यहाँ पर 43 के जगह अगर 44.3 दिया रहता तब भी हम लगाते हैं, लेकिन ऑप्शन 43 दिया है, देख 93 दिया है, मतलब कितने के बराबर है आपका 44 के ऑप्शन के बराबर है। तो इसका आंसर कौन सा होगा, 43 भी ले सकते हैं, लेकिन 93% रहेगा तब। अगर 43.50 रहेगा तो इसका आंसर व्यापम विलोपित कर देगा। मैरी कॉम को ओलंपिक का कांस्य पदक किसके साथ बांटा गया था? तो मार्केन एस्पार्जा 2020 और 21 के बीच में यह क्वेश्चन पूछा गया था। जो मैरी कॉम है आपका ओलंपिक का कांस्य पदक आपका मार्केन एस्पार्जा होगा। कौन अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा निर्वाचित नहीं होता पूछा गया है, तो आप सभी याद रखेंगे स्पीकर। ये भी आपके एग्जाम में पूछा गया, अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ये एग्जाम में पूछे जाते हैं, घुमा फिरा कर ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। पूछा गया है कौन अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा निर्वाचित होता है। ये आपका राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के जो आर्टिकल नंबर 56 और 55 के आसपास है, ठीक है। तो जो प्रतिनिधित्व प्रणाली है एकल संक्रमणीय मत पद्धति द्वारा निर्वाचित नहीं होता पूछा गया है, तो हमेशा याद रखना स्पीकर, ठीक है। स्पीकर को और क्या कहा जाता है आप लोग कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। उपराष्ट्रपति, राज्यसभा का सदस्य, राज्य विधान के परिषद के सदस्य जो हैं जो निर्वाचित होते हैं, ठीक है, निर्वाचित होते हैं। लेकिन यहाँ पूछा कि निर्वाचित नहीं होता ना, तो स्पीकर आएंगे, ठीक है, स्पीकर। ये दो बार क्वेश्चन में पूछा गया है, एक तो व्यापम में दो बार आया हुआ है और पीएससी में एक बार पूछा गया है। छत्तीसगढ़ राज्य में प्रसिद्ध शिरोमणि राजा चक्रधर सिंह सम्मान आप सभी को मालूम होगा। राजा चक्रधर जो सम्मान होता है रायगढ़ में होता है। कौन से के लिए जो चक्रधर सम्मान दिया जाता है? रायगढ़ जिले में, रायगढ़ जिला, इसको याद रखना पहला बात। दूसरी बात आपका आ जाएगा तबला, किसके लिए प्रसिद्ध है? तबला के लिए, ठीक है। सभी के सभी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं, इसीलिए मैं प्रीवियस वर्ष के क्वेश्चन पेपर लाया हूँ। ये आपका 2011 से लेकर 2023 में अभी जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं, ये सॉरी 2021 तक जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं वहाँ से हम क्वेश्चन लेकर आए हैं, 10 सालों का प्रीवियस वर्ष का क्वेश्चन पेपर। तो वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिएगा और हमारा क्वेश्चन आपको कैसा लग रहा है कमेंट करके बताइएगा, आपको प्रभावित मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, इसका फ़ायदे आप लोग कमेंट करके बताएं। सभी के सभी लोग कमेंट करके बताएं, ठीक है, ना कि एक दो लोग, ऐसे वाले बात नहीं आनी चाहिए यहाँ पर। और सभी के सभी यहाँ पर जितने भी क्लास कर रहे हैं एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि हमारा जो मेहनत है ना ज़ाया नहीं जाना चाहिए, ठीक है। हम इतने मेहनत से आप सभी के लिए क्वेश्चन लेकर आते हैं, क्वेश्चन बनाते हैं, क्वेश्चन बैंक बनाते हैं जो कि एग्जाम में पूछ सकता है, इस प्रकार टॉपिक लेकर आते हैं। और वीडियो में अच्छा खासा लाइक नहीं आएगा तो हमें भी मज़ा नहीं आएगा और पढ़ाने में हमको अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा जितने भी जुड़ चुके हैं।
ओके, चलिए, कुछ समय पूर्व भारत में विद्युत व्यवस्था विफलता में कौन सी ग्रिड प्रभावित हुआ था? आपका सब भी आएगा, उत्तरी पूर्वी और उत्तरी ग्रिड और पूर्वी ग्रिड, ये तीनों हैं जो आपका ग्रिड को प्रभावित किया था। ये आपका व्यापम 2021 में आया है। तो देखिए जितने भी क्वेश्चन मैं आपको ये लिखना भूल गया हूँ, यहाँ पर 2021 में आया है कि 2022 में आया है, है ना। तो अब मैं आपको जितने भी क्वेश्चन आए हैं उनको सभी को बता रहा हूँ। सभी के सभी क्वेश्चन आपके व्यापम और पीएससी का है, जो 10 सालों का है, जो अभी हाल ही में जितने भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वही से हैं, ठीक है। अगस्त 1930 के सविनय अवज्ञा आंदोलन, ये भी एग्जाम में पूछा गया है। लेबर इंस्पेक्टर और प्यून के एग्जाम में पूछा गया, जो मंत्रालय विभाग में हुआ था ना अभी हाल ही में 2023 में फरवरी एग्जाम में हुआ था, फरवरी में, जनवरी फरवरी में। तो इसका आंसर देखिए रुद्री नवागांव होगा, ठीक है। ये सभी आप लोग अच्छे से पढ़ना है जितने भी हैं ना सभी, ये सविनय अवज्ञा आंदोलन गट्ठा से ली तमोरा वाला, तो तम, तमाचा किसने मारा था? एक महिला जो है 18 वर्ष की बालिका जो है तमाचा किसको मारा था, कहाँ की है वो, कमेंट करके बताएं आप सभी, कमेंट करके बताइएगा, सभी के सभी लोग कमेंट करके बताएं, सभी लोगों का आंसर आना चाहिए, अन्यथा देखिए आप लोगों में इतना अच्छा खासा आप लोगों को क्वेश्चन बैंक लेकर आते हैं, आप लोग रिप्लाई नहीं करेंगे तो यहाँ पर बिल्कुल बुरा लगेगा हमें। तो बुरा लगने से पहले आप लोग अच्छे से कमेंट करके बताएं कि इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। जो भी क्वेश्चन पूछते हैं ना हम यहाँ पर क्लासेस में, जो भी क्वेश्चन हम कराते हैं आपको उसका आंसर देना अनिवार्य है, ताकि हमें पता कैसे लगेगा कि रिस्पॉन्स, रिस्पॉन्स आना चाहिए आप सभी लोगों को कि आप तैयारी कर पा रहे हैं कि नहीं पा रहे हैं, ठीक है। वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार देखिए जो साक्षरता प्रतिशत आप सभी याद रखना, जो साक्षरता 71 हमेशा याद रखना, 0.4 जो आपका रहेगा ना साक्षरता छत्तीसगढ़ में, हाँ 2011 के अनुसार पूछा जाएगा, 2023 के अनुसार नहीं पूछा जाएगा बेटा। यहाँ देखिए 2011 के अनुसार हमेशा पूछा जाएगा 71.04, ठीक है, इसका आंसर ये होगा। छत्तीसगढ़ राज्य के किस पर्यटन केंद्र की तुलना खजुराहो से की जाती है? तो आप सभी को मालूम होगा खजुराहो आपको भोरमदेव है, कवर्धा भोरमदेव, ठीक है। बात करते हैं छत्तीसगढ़ राज्य में मराठा प्रशासन की सूबा व्यवस्था के अंतर्गत प्रथम सूबेदार कौन है? आप सभी को मालूम है प्रथम सूबेदार कौन है। मतलब ऐसे क्वेश्चन लेकर आते हैं जो क्वेश्चन बैंक है, जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो महिपत राव दिनकर जो है छत्तीसगढ़ के प्रथम मराठा शासक कौन है? महिपत राव दिनकर। सन 1718 से सत्तावन से 18 के विद्रोह में जो छत्तीसगढ़ राज्य होता है सिपाही उपद्रव का नेता कौन है? तो ये आपका हनुमान सिंह होगा, डायरेक्ट बात है, है ना। निरपेक्ष आंदोलन यानी कि एन ए एम की सत्रहवीं शिखर वार्ता शिखर देश का आयोजित किया गया था, तो आप सभी को मालूम है वेनेजुएला, है ना। तो मैं वही क्वेश्चन लेकर आता हूँ, समझ पा रहे हैं ना। तो सभी सभी लोग आंसर देना स्टार्ट करें और सभी लोग कमेंट करके बताएं कि वीडियो आपको कैसा लग रहा है, हमारा परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस आपको कैसा लग रहा है कमेंट करके बताइए। और वीडियो अभी नेक्स्ट टॉपिक और भी देखना चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ये आपका पार्ट वन वीडियो है, पहला क्लास लेकर आए हैं जो अभी महिला पर्यवेक्षक एग्जाम हुआ है उसके बाद हम ये आपका पहला वीडियो है छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान की नई वीडियो, लेटेस्ट वीडियो जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो है ना।
ठीक, ओके। अभी देखिए महिला पर्यवेक्षक और क्या बोलते हैं लेबर इंस्पेक्टर का एग्ज़ाम हुआ, उसके बाद जस्ट दो दिन बाद हम आपको क्लास ले रहे हैं जो काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो एग्ज़ाम में पूछ सकता है, एक बार तैयारी करके चले जाइएगा। चलिए फिर यहाँ पर बात करते हैं कि छत्तीसगढ़ राज्य के लौह अयस्क माइका टिन उत्पादक में जिले में कौन सा है, तो ये आपका आंसर सी होगा बस्तर, क्योंकि बस्तर में लौह अयस्क माइका और टिन उत्पादक जिले में पहला स्थान है, ठीक है। दो हज़ार बारह के लिए अदिति मुखर्जी कौन सा पुरस्कार दिया गया था, तो ये आपका नॉर्मन बोरलाग पुरस्कार है, हमेशा याद रखना दो हज़ार बारह के लिए अदिति मुख-, देखिए एग्जाम में कुछ भी क्वेश्चन पूछा जाता है ना, तो देखिए यहाँ पर करंट अफेयर की जो रहती है ना, तो आप लोग सिर्फ छः महीने का मत पढ़िएगा, कम से कम आप एक साल तक जरूर पढ़िएगा। एक साल का जो क्वेश्चन रहता है ना करंट अफेयर में जितने भी हो रहते हैं एक वर्ष के लिए, वहाँ पढ़िएगा। छः महीने में क्या होता है भाई, छः महीने में तो देखिए एग्ज़ाम जैसे छपता है तो आपको दो महीना या तीन महीने के पहले ही छप जाता है। तीन महीने पढ़कर फिर क्या करोगे, कम से कम एक साल के अंतर्गत पढ़िएगा, ठीक है। छत्तीसगढ़ के राज्य के प्रसिद्ध कुटुमसर की गुफा के लिए किस शैलों को निर्मित की गई है, तो ये चूना पत्थर है। एशिया का प्रथम जीवमंडल यानी कि राष्ट्रीय उद्यान फर्स्ट बायोस्फीयर नेशनल पार्क कहाँ स्थित है, बस्तर। छत्तीसगढ़ राज्य के गोंड जनजाति निम्न में कौन सा विवाह प्रचलित है जो वधु का अपहरण किया जाता है, ये आपका पीएससी एग्जाम और व्यापम दोनों में पूछा गया है, ठीक है। पायसोत्तर विवाह, तो देखिए जो जनजाति वगैरह से है ना, जनजाति से क्वेश्चन दो से तीन नंबर एग्जाम में आता ही है। उसमें जैसे पेय पदार्थ हो गया, घोड़ पेय पदार्थ हो गया आपका जनजाति से है, और ये आपका जो आते हैं ना क्या बोलते हैं वो ओझा वाला, हाँ एक मिनट ना, विवाह वगैरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पारिंग धन हो तो मतलब उसके जाति जनजाति से पूछे जाते हैं, कितने प्रकार के जाति होते हैं, तो बयालीस प्रकार के जनजाति, एक सौ इकसठ उप समूह पाया जाता है, मतलब जनजाति से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। तो उसका जो आता है ना देवी देवताओं से प्रश्न बनते हैं, है ना, तो वहाँ से आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा, या फिर एक आध दिन हम उसके पूरा कॉन्सेप्ट करा देंगे जनजाति से, एकदम बिल्कुल सटीक ऑनलाइन क्लास लेंगे उसके लिए। ये तो आपका रिकॉर्डेड क्लास है ना, तो पाँच सितंबर आप सभी को मालूम हो, पाँच सितंबर को शिक्षा दिवस मनाया जाता है। उसके बाद हम पाँच सितंबर के बाद हम डायरेक्ट ऑनलाइन क्लास ही लेंगे, जो लाइव क्लास रहेगी, ठीक है। तो लाइव क्लास लेंगे, तो आप चाहे हॉस्टल वार्डन है चाहे व्यापम, जो भी एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हैं व्यापम में पीएससी में, तो आप लोग ज़रूर करिएगा, क्योंकि ऑनलाइन क्लास स्टार्ट किया जाएगा, ठीक है। तो ये अट्ठारहवां क्वेश्चन नहीं है ना, बहुत सारे पहले क्वेश्चन करा चुके हैं, तो ये आपका अट्ठारहवां लग रहा होगा, ऐसे ही पहले और क्वेश्चन करा चुके हैं। किस समाज विज्ञानी ने इस छत्तीसगढ़ राज्य के मुरिया यानी कि जनजाति में प्रचलित घोटुल का प्रथा गहन अध्ययन किया था, तो वेरियन एल्विन होगा।
छत्तीसगढ़ राज्य में किस पुरातात्विक स्थल से प्रसिद्ध देवरानी जेठानी मंदिर आप सभी को मालूम है? तालागांव। वर्ष 2012 में कौन सा अंतरिक्ष यान मंगल पर कुछ समय पूर्व उतारा गया था? तो मार्स क्यूरियोसिटी रोवर है। और हाल ही 2023 में अभी मंगल अभियान कंप्लीट हुआ है, जो हमारा भारत देश पहले स्थान पर है। ठीक है, चंद्रयान थ्री आप सभी को मालूम होगा ना, अभी जो सुने होंगे बहुत सारे वीडियो में देखा होगा। ठीक है, भारत के राष्ट्रपति को पद और गोपनीयता का शपथ कौन दिलाता है? तो एग्जाम में बार बार पूछता है, भारत के जो राष्ट्रपति होता है पद और गोपनीयता का शपथ कौन दिलाता है? तो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश दिलाता है। याद रखना, ये दो से तीन बार एग्जाम में पूछा गया है। तो भारत के जो राष्ट्रपति होता है पद और गोपनीयता की शपथ दिलाता है सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। विश्व का नौवां हिंदी सम्मेलन, ये आपका आएगा मॉरिशस, दक्षिण अफ्रीका। ठीक है, छत्तीसगढ़ राज्य के किस स्थान पर प्रसिद्ध पार्श्व गायिका सुरक्षा अभिनेत्री सुलक्षणा पंडित का जन्म हुआ था? रायगढ़। ये सृजन के लिए दिया गया है, तो दो बटे तीन बहुमत से जो राज्यसभा होता है ना भारतीय सेवाओं के लिए, वही होगा। और राज्य विधानसभा के अस्थायी यानी कि प्रोटेम स्पीकर के बारे में क्या सही है, तो वह राज्यपाल द्वारा नामांकित किया जाता है। याद रखना, जो राज्य विधानसभा के जो अस्थायी अध्यक्ष होते हैं वो प्रोटेम स्पीकर के बारे में सही है, सिर्फ नामांकित किया जाता है राज्यपाल द्वारा। ठीक है, वर्ष 2012 में छत्तीसगढ़ की जो नई औद्योगिक नीति है वो आपका 9 से 14 में, जबकि अभी वर्तमान में नई औद्योगिक चल रही है 19 से 2024 तक। ठीक है, तो याद रखना ये वाला टॉपिक पूछा जाता है, दो बार पूछ चुका है, ये तो पहले का है ना, लेकिन अभी एग्जाम में पूछा है कि नई औद्योगिक नीति है वर्तमान में, तो 19 से 24, ठीक है, 23-24, ओके। अब छत्तीसगढ़ की किस जन सरहुल लोक नृत्य है वो उरांव होगा। और छत्तीसगढ़ में सौर सुजला योजना का जो शुभारंभ किया गया था नरेंद्र मोदी जी ने। लास्ट क्वेश्चन यहाँ देखते हैं, पहले बीस क्वेश्चन आपको करा चुके हैं। और छत्तीसगढ़ का कौन सा जिला जो अपनी छः खदानों टीन उत्पादन करता है? टीन उत्पादन जो है आपका ना छठवा में दंतेवाड़ा। ठीक है, तो आप सभी के लिए क्वेश्चन है, इसका क्वेश्चन का आंसर आप लोग बताइएगा। ठीक है, भारत के प्रथम वाणिज्य वाणिज्य विवाद समाधान केंद्र और वाणिज्य न्यायालय का उद्घाटन नया रायपुर छत्तीसगढ़ में कब किया गया है? जुलाई 2016, जून 2016, जुलाई 2015, अगस्त 2015। आप सभी कमेंट करके इसका आंसर बताइएगा। और वीडियो का आपको परफॉर्मेंस कैसा लगा, आपको वीडियो और भी चाहिए तो वीडियो को कमेंट करके बताएं। ठीक है, आज के लिए फिर इतना ही। टोटल 50 सब्जेक्टिव क्वेश्चन कर चुके हैं, ये 30 क्वेश्चन हमने अभी किए और पहले का 20, टोटल तीस से बीस पचास क्वेश्चन। क्या आप हॉस्टल वार्डन, क्या आप एडीओ या आरआई की एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हैं तो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। हम 5 सितंबर के बाद न्यू क्लास लेकर आने वाले हैं, ऑनलाइन डायरेक्ट क्लास। ठीक है, तो चैनल को अभी से सब्सक्राइब और वीडियो।